मध्याप्रदेश लोकसिवा आयो यानी MPPSC ने भीटे महीने 27 अगस्त को मध्याप्रदेश राज्यपातरता परिक्षा इनी सेट 2022 का आयो जन किया था इसमें 1,020,00 उम्जीद वारों ने आवेधन किया परिक्षा में पास होने वालें को दिये जाने वाले सर्टिफिकेट का परसेंटेज भी अभी 6 ही जिसे उम्मीदवारों ने बढ़ा कर 15 पीसदी करने की मांग इस मांग को लेकर सोमवार को MPPSC के बाहर National Educated Youth Union यानी N.E.Y.U. के साथ युवाओं ने प्रदर्शन के लेकिन उन मांगों को लेकर नारेबाजी की और यापन्तिया युवाओं का कहना है कि जब साल 2017 में इसके पहले सेट की परिक्षा हुई थी और इसमें भी नियम 15 पीसदी का था तो फिर वही इस बार भी क्यों नहीं इस्टुडेंट्स की मांग और भी है नेयू के बेनर तले हम लोग 3 घंटे से यहां पर बेटे हैं लेकिन आयो की आज ताना साही देखो वो एक भी जिम्मेदार अधिकारी हमसे मिलने तक नहीं है युवाओं यहां परिशान है एमपी सेट में हम 15% की मांग को लेकर लगातार अंदोलन करो 3 घंटे हो चुके लेकिन देखिए आयो कितना वो हो चुका है अगर आज बाहर नहीं आती है मेडम बाहर नहीं आती है तो एक बड़े अंदोलन के लिए आयोक तैयार है और निश्चित कालिन अंदोलन के लिए तैयार है राजी पातरता परिक्षा 2022 यानी SAT सैट में विशयवार और वर्गवार अरहता च्षै की जगह 15% यदि ये परिक्षा दी हो तो उसे इससे बाहर रखा जाए वहीं मध्यप्रदेश लोग सेवा आयोक के पताधिकारियों का इस मामले में कहना है कि सैट परिक्षा का आयोजन यूजी सी की गाइडलाइन के अनुसार ही होता है इसमें पातरता अंक और प्रतिशत दोनों ही यूजी सी की गाइडलाइन के मताविक ही ताय होते हैं आयोग ने भी इसी गाइडलाइन को फॉलो किया जबकि कुछ अन्य राज्यों के आयोग ने भी अपने स्तर पर पातरता का प्रतिशत पढ़ाया है ऐसे में उम्मीदवारों का भी तर्क है कि जब अन्य राज्य ऐसा कर सकते हैं तो मध्य प्रदेश में ऐसा क्यों नहीं हो सकता मध्य प्रदेश भी उम्मीदवारों के हित में ये फैसला ले सकता है रविवार को ये परिक्षा आयोजित हुई थी जिसमें करीब 1,2,000 दावेदार थे ये परिक्षा मध्यप्रदेश के 12 शहरों में 276 परिक्षा केंद्रों में आयोजित हुई थी इन दोर में सरवाधिक 24,900 मीदवार थे जो इस परिक्षा में शामिल हुए